One plus x cube raise to the power seven into one plus x raise to power four whole raise to the power क्या हो जाएगा? ट्वेल्व। अब यहाँ पे मामला गड़बड़ हो गया। सर आपने तो टू एक्सपेंशन, अगर टू एक्सपेंशन का प्रोडक्ट हो तो हम लोग सॉल्व करेंगे, यहाँ पे तो थ्री एक्सपेंशन की मैंने, कोई बात नहीं, प्रोसेस तो सेम होगा ना। ठीक है, और ये क्वेश्चन का पूछेगा जेईई एडवांस 2014, जेईई एडवांस 2014 का क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब चलिए इस क्वेश्चन का अप्रोच क्या होगा आप समझने की कोशिश कीजिएगा, अप्रोच तो सेम ही होगा। चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। सॉल्यूशन देखिए, सबसे पहले तो थ्री एक्सपेंशन यहाँ पे गिवन है, थ्री एक्सपेंशन को मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे one plus x square raise to the power four into one plus x cube raise to the power seven into one plus x raise to power four, okay, four raise to power twelve, ये गिवन है। इसके एक्सपेंशन पहले क्या लिखेंगे, four C R one x square raise to the power R one. क्यों? क्योंकि आर वन इसलिए ले रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट एक्सपेंशन है ना यहाँ पे। इसको क्या लिखेंगे, seven C R two, okay, x cube raise to the power R two, क्योंकि one raise to the power इसका लिखना कोई मतलब है नहीं है, वन के पावर एनीथिंग वन होता है। इसको लिखेंगे ट्वेल्व सी आर थ्री, इसको लिखेंगे x raise to power four raise to the power R three. अगर अब हम लोग क्या करेंगे, जो कांस्टेंट वाला जो चीज है, मीन्स ये four C R one into seven C R two into twelve C R three, इसको एक तरफ कर लेते हैं। और एक्स के जो क्या यहाँ पे टू आर वन है तो इसको टू आर वन प्लस यहाँ पे क्या three R two, three R two, यहाँ पे क्या है फोर आर थ्री, इन चीजों को एक साथ कर देते हैं। अब हमें फाइंड क्या करना है, कोएफिशिएंट्स फाइंड करना है कि कितना x raise to the power eleven, तो हम लोग कंपेयर कर देते हैं, हमारा काम बन जाएगा। या now for coefficient of x raise to the power eleven, क्या करेंगे हम लोग, ये वाला जो टर्म आया है ना इसके इक्वल्स इलेवन कर दीजिए, two R one plus three R two plus four R three, two R one plus three R two plus four R three equals to eleven, ठीक है ना, ये हम लोग कर दिए। अब आप यहाँ पे हिट एंड ट्रायल मेथड का अप्लाई कीजिए और R one R two R three की वैल्यू फाइंड कीजिए, दूसरा कोई कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। अब देखिए R one R two R three, इसका वैल्यू क्या होगा देखिएगा, आर वन का वैल्यू जैसे जीरो रखिएगा ना तो जीरो प्लस ये क्या हो जाएगा three into two six, six plus four into one, यहाँ पे आ जाएगा, अ, four into two eight, eight और थ्री, यहाँ पे जाएगा जीरो वन टू, ठीक है? अब आर वन का वैल्यू आप रखिए फोर जैसे फोर रखिए तो फोर इंटू टू एट आ जाएगा यहाँ से। अब हमें चाहिए क्या? थ्री और चाहिए, क्योंकि इलेवन टोटल है तो are to का वैल्यू टू यानी आर वन का वैल्यू फोर अगर रखते हैं तो are to का वैल्यू क्या चाहिए यहाँ पे? वन चाहिए। ये जो हो जाएगा आर थ्री ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है? अब are to are one का वैल्यू टू रखिए तो two into two four four आ गया। फोर आ गया और हमें चाहिए कितना? एट चाहिए सॉरी सेवन चाहिए। ठीक है ना? तो यहाँ पे are to का वैल्यू वन रखेंगे तो three four plus three seven and plus four eight यानी वन वन। नेक्स्ट वैल्यू रखिए R one R two R three का, कि जो आपको इलेवन दे तो वन रखिएगा तो टू आ जाएगा, थ्री रखिएगा तो नाइन आ जाएगा, नाइन प्लस टू इलेवन हो गया, यानी ये भाई साहब जो हो जाएँगे ज़ीरो हो जाएँगे। ठीक है, one three zero four one, ये फोर पॉसिबिलिटी है। अगर आप कोई और ट्राई कीजिएगा तो आपको यहाँ से आंसर नहीं मिलने वाला है। ठीक है, नाउ हमें फाइंड क्या करना है, coefficients of x raise to the power eleven. तो अब हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू रखते चलिए यहाँ पे, ये जो हमारा एक्सटेंशन है इसमें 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 मैं बोल देता हूँ यहाँ पे, जैसे कि इसके बजाय आप लिख दीजिए यहाँ पे put R one R two R three values in equation one. तो क्या आ जाएगा यहाँ से, four C four C zero into seven C one, okay, into ये आर वन का है, are to are three का है, तो ये यहाँ से twelve C two plus four C four into seven C one into twelve C zero plus four C two into seven C one into twelve C one. अगर यहाँ से सोल्व किया तो आ जाएगा four C one into seven C three into twelve C zero, ठीक है ना। अब हम लोग क्या, हम लोग जानते हैं कि फोर सी ज़ीरो क्या होता है, वन होता है, seven C one seven into twelve C two का वैल्यू जो आ जाएगा सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, प्लस फोर सी वैल्यू का वन होता है into seven into one plus four C two value होता है six into seven into twelve, ठीक है ना। Four C one four into seven three seven into thirty five आ जाएगा, seven into six into five divide by six factor यानी thirty five plus sorry into one. अब जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से आपको आ जाएगा फोर सिक्सटी टू, मैं यहाँ पे ले देता हूँ थोड़ा सा, इसको सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा क्या आ जाएगा four sixty two plus seven seven यहाँ से आ जाएगा प्लस ये कितना आएगा एट्टी फोर इंटू सिक्स यानी फाइव जीरो फोर प्लस ये आ जाएगा थर्टी फाइव इंटू ये आ जाएगा वन फोर्टी। और जब इसको फाइनली सॉल्व कीजिएगा ना तो यहाँ से जो आपका आंसर आ जाएगा L means one thousand one hundred thirteen ये आ जाएगा आपका answer. So this is our required answer of this question. ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस को हम लोग हैंडल करते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस जब भी आएगा तो हम लोग कैसे हैंडल करेंगे, इसी तरह से हैंडल करेंगे, ठीक है ना, हिट एंड ट्रायल मेथड का अप्लाई करके, ठीक है। तो ये जेई एडवांस का क्वेश्चन है जो कि, अ, 2014 के अंदर पूछा गया था। तो इसका option C is right answer of this question. Okay, so option C इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज यहाँ से समझ में आ गया होगा कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, डील करेंगे। अब देखिए एक और एग्जांपल है जो कि इसी से रिलेटेड है। Find coefficients of, find coefficients of, find coefficient of x raised to power 53 in the, in the expansion of summation given है यहाँ पे m equals to 0 to 100, okay, and 100 cm, okay, 2 raised to the power 100 minus m, यहाँ पे गिवन है आपको x minus 3 raised to the power x minus 3 raised to the power m, ठीक है। अब हमें क्या करना है, coefficients of x raised to the power 53 find करना है इस एक्सपेंशन का। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए ये और ये जो क्वेश्चन है जेई एडवांस 2000 का क्वेश्चन है, जेई एडवांस 2000 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना। आप देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल करेंगे, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए सॉल्यूशन देखते हैं इसका। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको एक्सपेंड करेंगे। M का वैल्यू 0 रखिए, 1 रखिए। समेशन का मतलब क्या होता है, it will sum of all, it will add all the terms. सारे टर्म्स को क्या करेगा, लोअर लिमिट से लेकर अपर लिमिट तक आप रखते जाइए वैल्यू और आपको मिलते जाएगा वैल्यू। तो यहाँ पे आ जाएगा 100 C zero two raise to the power 100 minus 0 x minus 3 raise to power 0 plus 100 C one two raise to the power 100 minus 1 x minus 3 raise to the power 1 plus 100 C two two raise to the power 100 minus 2 x minus 3 raise to the power 2, ठीक है ना। इस तरह से हम लोग रखते चलेंगे वैल्यू, कहाँ तक रखेंगे, 100 तक, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू जो गिवन है, देखिए यहाँ पे अपर लिमिट ये है, ये लोअर लिमिट बोला जाता है इसको। तो 100 सी 100 यहाँ पे रखेंगे 2 raise to the power 100 minus 100, यहाँ पे x minus 3 raise to the power X minus three raise to the power क्या हो जाएगा यहाँ पे? इसको यहाँ मिटा दीजिए, अब लिखिए। X minus three raise to the power hundred. अब बताइए, अब हम लोग क्या करने यहाँ पे? अगर आप देख पा रहे होंगे थोड़ा गौर से, ठीक है ना? तो ये जो एक्सपेंशन है ना, ये एक्चुअली ये एक्सपेंशन है two plus first term, two plus x minus three, ये सेकेंड टर्म है और इसका होल जो है ये क्या है, हंड्रेड है, ठीक है ना? यही एक्सपेंशन है actually. Hundred C zero into two raise to the power hundred minus zero, okay, x minus three raise to power n C R, ठीक है ना, यही तो है। अगर आप इसको इस वाला को अगर एक्सपेंड करते हो तो आपको यही एक्सपेंशन मिलेगा। या आप यहाँ से भी थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं, N C R first term, ये फ़र्स्ट टर्म हो गया, ये फ़र्स्ट टर्म हो गया, इसके पावर क्या है, डिफरेंस दोनों का n minus r means hundred minus m, ये क्या सेकंड टर्म है, इसका पावर क्या आर है, यानी ये जो फ़र्स्ट टर्म है यानी टू है प्लस सेकंड टर्म क्या है यहाँ पे एक्स माइनस थ्री है और इसका पावर क्या हो जाएगा, एन क्या हो जाएगा, हंड्रेड है गिवन। यही तो लिखना था हमें, यही तो समझना था, यही चमकना चाहिए। अगर इतना चमक गया तो हमारा काम बन जाएगा, ठीक है ना, आसान हो गया। और इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एक्स प्लस यहाँ से आ जाएगा x minus one raise to the power hundred, ये आ गया, ठीक है ना, x minus one raise to power hundred. अब हम लोग क्या करेंगे, इसका एक्सपेंशन लिखेंगे, ठीक है। नाउ तो x minus one raise to power क्या है, हंड्रेड है, इसका हम लोग एक्सपेंशन क्या लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे hundred C R x raise to power hundred minus r into y minus one raise to power r, यही लिखेंगे ना, ठीक है। नाउ हमें फाइंड क्या करना है, कोएफिशिएंट्स कितना फाइंड करना है, now coefficients of x raise to the power fifty three. तो हम लोग क्या करेंगे, जो x का यहाँ पे 53, यहाँ पे ये x का वैल्यू क्या है, 100 माइनस are, तो 100 minus r equals to fifty three, यानी जो r का वैल्यू आ जाएगा ना वो आ जाएगा 47। ये हमारा r का वैल्यू आ गया, r का वैल्यू क्या आ गया, 47 आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर दीजिए एक्सपेंशन में, सो ठीक है, तो हमारा जो वैल्यू क्या आ जाएगा, N C R hundred C four, ये इसमें इसमें इसमें, ठीक है ना, ये वाला में, तो इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हंड्रेड सी फोर्टी सेवन, ठीक है, माइनस वन रेस्ट पर क्या हो जाएगा, फोर्टी सेवन हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं कि ये नेगेटिव है, ये फोर्टी सेवन क्या है, नेगेटिव है, मीन्स सॉरी नेगेटिव का पावर ऑड होगा तो वो नेगेटिव हो जाएगा, तो माइनस यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा हंड्रेड सी फोर्टी सेवन। क्या हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, minus hundred C fifty three, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है ना। क्यों लिख सकते हैं, हम लोग ये फॉर्मूला जानते हैं ना, N C R equals to N C n minus r यही तो होता है, ये हमारा पहला रिज़ल्ट था जब बाइनोमियल थ्योरम हम लोग स्टार्ट किए थे। तो अगर यहाँ पे है हंड्रेड सी फोर्टी सेवन तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? हंड्रेड सी दोनों का डिफरेंस यही तो है hundred minus means fifty three लिख सकते हैं ना ऐसे, ठीक है? तो यही काम तो मैंने किया है। So this is our final answer of this question ठीक है? तो ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ठीक है? तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा कि हम लोग कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना? तो अब तक, यहाँ तक तो कंसेप्ट आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। अब हम लोग अगले मीन्स अगले आ, जो भी लेक्चर स्टार्ट करेंगे उसमें हम लोग एक नया टॉपिक लेके स्टार्ट करेंगे, ठीक है? नया टॉपिक का शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.